नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि covid के बाद जो पेशेंट्स में लॉस ऑफ स्मेल और लॉस ऑफ taste की परेशानी ज़्यादा देखने को मिलती है उनके बारे में, और उससे कौन सी ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिनका आप प्रयोग करके अपने इस loss of smell and taste की परेशानी को ठीक कर सकते हैं। तो ये दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, लॉस ऑफ स्मेल या लॉस ऑफ taste आजकल बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे थे मेरे पास इस चीज़ के लिए कि उनको 10 दिन से 15 दिन से लॉस ऑफ स्मेल और taste की परेशानी रह रही है, वो covid पॉजिटिव रहे हैं, उसके लिए मैं कुछ ऐसी मेडिसिन बता सकूं जो उनके लिए बेनिफिशियल हो। दोस्तों, जो ये लॉस ऑफ स्मेल और taste का, की बात है तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम है covid के पेशेंट्स में। मैक्सिमम पेशेंट्स में देखा जाता है कि फीवर आते ही उसके कुछ दिन के अंदर ही उनकी taste और स्मेल की पावर कम होने लग जाती है। तो ये एक बहुत स्ट्राइकिंग सिम्टम होता है किसी भी covid पेशेंट को डायग्नोज करने के लिए। जो उसके एक टिपिकल सिम्टम्स आते हैं उनमें से ये दो एक लक्षण बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं। तो अगर आप घर में हैं और आपको फीवर के बाद ऐसे लक्षण आने शुरू हो रहे हैं तो सबसे पहले अपने आप को आइसोलेट करें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आप अन्य लोगों को इन्फेक्शन ना पहुंचा सकें। बात करते हैं कि अगर किन कारणों से ये हो जाता है। दोस्तों, अभी क्योंकि एक बहुत ही न्यू वायरस है तो इसके अभी बहुत ज़्यादा क्लिनिकल रिसर्च अवेलेबल नहीं है, बट जहाँ तक देखा गया है कि इन वायरसेस का आपके नर्व्स पे इफेक्ट आना शुरू हो जाता है। जो आपकी taste वाली नर्व्स हैं या आपकी ऑल्फैक्टरी नर्व्स मीन्स आपके जो सूंघने की क्षमता वाली जो नसें हैं उन पर इसका प्रभाव पड़ने लगता है, जिसके वजह से ये आ, इस तरह के लक्षण डेवलप करते हैं। बात करेंगे हम कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में कि कौन सी ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो इन परेशानियों में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। दोस्तों, मैं आपको फोर टू फाइव मेडिसिन्स बता रही हूँ, आपको जिस जिस से जैसे लक्षण मैच कर रहे हैं आप उस दवा का सेवन शुरू कर सकते हैं और कम से कम हफ्ते भर से दस दिन इसका प्रयोग करें। ये आपको अपनी स्मेल और taste की परेशानी को रिस्टोर करने में बहुत ज़्यादा मददगार होंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं taste के प्रॉब्लम के लिए कि जिन लोगों को कोई taste नहीं आता। देखिए, यूजुअली ये taste वाली परेशानी बहुत सारे और भी वायरल केसेस में, जैसे फ्लू का वायरस वायरल इन्फेक्शन हो गया या नॉर्मल जो कफ कोल्ड हो गया, उसमें भी लोगों को ऐसे लक्षण आ जाते हैं कि उनको taste नहीं आ रहा होता। तो अगर आप नॉर्मल फ्लू से भी सफ़र हैं तो भी आप इस दवा का सेवन कर सकते हैं और ये आपको आपकी taste को एक्टिवेट करने में, टेस्ट बड्स को एक्टिवेट करने में मदद करेंगी, आपके taste को रिस्टोर करने में हेल्प करेंगी। तो सबसे पहले बात करूंगी मैं pulsatilla 30 पोटेंसी में। दोस्तों, अगर आपको taste बिल्कुल नहीं आ रहा है और taste ना आने की वजह से आपको एक मुंह में बहुत बिटरनेस सी बनी हुई है, स्पेशली म्यूकस वाली बिटरनिंग, जैसे आपको जो बलगम आता है, बलगम का taste आपको लगातार मुंह में बना रहता हो और आपको कुछ खाने की इच्छा ना हो स्पेशली, और खाने की इच्छा हो रही हो तो कुछ ऐसे बेकरी आइटम्स पसंद कर रहे हो आप खाना, साथ में जो आपको डिस्चार्जेस हो रहे हैं, जो आपके बलगम का कलर है या फिर आपके नाक से जो डिस्चार्ज आ रहा है वो बहुत घड़ा गाढ़ा पीला या हरे रंग का डिस्चार्ज आपको निकल रहा है, जो आजकल बहुत ज़्यादा दिख रहा है कोविड पेशेंट में। तो इस तरह के लक्षण अगर आपको आ रहे हैं, और स्पेशली अगर महिला हो तो उनके ऊपर तो ये बहुत अच्छी काम करेगी, बट पुरुषों पर भी काम करेगी अगर आपके लक्षण इससे साथ में मैच कर रहे हैं तो। तो आप pulsatilla की 30 पोटेंसी को प्रयोग कर सकते हैं, 2 बूंद ज़बान पे दिन में 3 बार, सुबह दोपहर शाम, और कम से कम हफ्ते से 10 दिन तक इसका प्रयोग करें, या जब तक आपका पूरी तरह से जो टेस्ट है वो रिस्टोर नहीं हो जाता तब तक आप इसको प्रयोग करके इसका सेवन आप बंद कर सकते हैं। दूसरी दवा है दोस्तों जो कि बहुत अच्छी काम करती है, वो है ओपियम। दोस्तों ओपियम दोनों ही परिस्थिति में बहुत अच्छी काम करती है क्योंकि इसका नर्व पे बहुत अच्छा एक्शन होता है। तो अगर आपको नाक से जो स्मेल है वो भी आना बंद हो गई है, साथ ही आपको टेस्ट भी नहीं आ रहा, दोनों ही और जो आपके नर्व्स है उनमें एक्टिविटी ख़राब हो गई है, तो उस परिस्थिति में भी ओपियम का प्रयोग बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद होता है। तो आप इसको ओपियम की 200 पोटेंसीज को ले सकते हैं। अगर अवेलेबल नहीं मिल रही तो आप 30 पोटेंसीज को भी ले सकते हैं, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा मेडिसिन क्राइसिस में हो रही है। तो जो अवेलेबिलिटी अगर आपको 30 मिल रही है ओपियम की 30 पोटेंसी, 2 बूंद दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम लें। और अगर 200 पोटेंसी मिल जा रही है तो 2 बूंद सुबह 2 बूंद शाम में इसका प्रयोग करना शुरू करें। हफ्ते से 10 दिन सेम आपको धीरे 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 दोनों ही साइड के जो आपके नर्व्स हैं उनमें एक्टिविटी स्टार्ट हो जाएगी और आपको बहुत जल्दी बेनिफिट मिलना शुरू हो जाएगा। थर्ड हम बात करेंगे दोस्तों natrum mur, natrum mur 30 के परसेंट पोटेंसी में। अगर आपके जो मुंह का टेस्ट है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बिटर है, साथ में नमक वाला जैसा बहुत नमकीन सा फ्लेवर आपको अपने मुंह में फील हो रहा है, या आप कुछ खा रहे हैं बहुत ज़्यादा नमक नमक सा उसमें महसूस हो रहा है, और आपको इवन जो कुछ खाने की बहुत तीखी स्पाइसी चीज़ें खाने का मन कर रहा है कि आपके मुंह का टेस्ट बहुत ज़्यादा ख़राब है, आप नाइट्रम म्यूर का प्रयोग करें। नाइट्रम म्यूर 30 पोटेंसी में आपको यूज़ करनी है, 2 बूंद दिन में 3 बार, आपके टेस्ट बड को एक्टिव करने में बहुत ज़्यादा लाभप्रद होगी दोस्तों। फोर्थ मेडिसिन हम बात करेंगे दोस्तों हाइपेरिकम की। हाइपेरिकम एक ऐसी मेडिसिन है जो हमारे नर्व के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद है। ये आपके नेज़ल और जो टेस्ट दोनों के लिए बहुत अच्छी काम करती है कि अगर आपको कंप्लीट लॉस लग रहा है अपने स्मेल पावर में या टेस्ट पावर में, आप हाइपेरिकम का प्रयोग शुरू करें, 2 बूंद दिन में 3 बार, जब तक आपकी कंप्लीट रिस्टोरेशन नहीं मिल जाता, जब तक आपकी दोनों ही टेस्ट और स्मेल पावर वापस नहीं आ जाती, तब तक आप इसका प्रयोग करें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद रहेगी। हाइपेरिकम का हमारे नर्व के ऊपर बहुत अच्छा एक्शन होता है दोस्तों, तो ये आपके नर्व की एक्टिविटी को इम्प्रूव करेगी, आपके जो टेस्ट बड्स हैं उनको एक्टिव करेगी, जो आपकी ऑल्फैक्टरी नर्व है उनको एक्टिवेट करेगी और इनको जल्द से जल्द आपके नॉर्मल लेवल पे लाने में मदद करेगी। फिफ्थ मेडिसिन हम बात करेंगे दोस्तों ginkgo biloba mother tincture form में। दोस्तों जिंको बिलोबा एक ऐसा मदर टिंचर है जो हमारे ब्रेन के ऊपर बहुत अच्छा काम करता है, साथ ही हमारे नर्व पे बहुत अच्छा काम करता है। अगर आपको जो टेस्ट है या स्मेल है उनकी पावर के साथ साथ मेमोरी भी बहुत पुअर होने लग रही है इस covid के कंडीशन में, बहुत सारे ऐसे स्पेशली जो ओल्ड एज वाले लोगों पे ये चीज़ें बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही हैं आजकल कि उनकी मेमोरी पे भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। तो अगर ब्रेन वीकनेस भी लग रही है, साथ ही साथ आपको जो आपके नर्व हैं उनमें तो इम्पेयरमेंट लग ही रहा है, उस परिस्थिति में भी आप जिंको बिलोबा का प्रयोग करें। मदर टिंचर फॉर्म में 10 बूंद एक चौथाई कप पानी में डाल के दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम कम से कम 10 से 12 दिन इसका प्रयोग करें। ये आपको आपके स्मेल और टेस्ट की पावर को रिस्टोर करने में बहुत ज़्यादा मददगार रहेगी। सिक्स मेडिसिन हम बात करेंगे दोस्तों कैलीफॉस के बारे में भी। कैलीफॉस भी आप लोगों ने मेरे बहुत सारे वीडियो में सुना होगा कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहती है हमारे ब्रेन के लिए, साथ में नर्व्स के लिए। तो ये मेडिसिन भी सिमिलरली जैसे जिंको बिलोबा है, इसी तरह से ये मेडिसिन भी आपके नर्व और ब्रेन दोनों पे बहुत अच्छी काम करती है। इसका प्रयोग भी आप चार चार गोली दिन में तीन बार कर सकते हैं, कम से कम दस दिन। इवन इसको आप एज ए ब्रेन टॉनिक या नर्व टॉनिक आप एक महीने भी ले लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। और आप इसका प्रयोग करें, ये आपकी धीरे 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 सारे नर्व्स की एक्टिविटी को इम्प्रूव कर देगा। अब बात करते हैं कि जो लोगों का बहुत फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन होता है कि बच्चों को कैसे दे सकते हैं। प्लीज़ ये चीज़ें आप लोग बार बार पूछते हैं, आप वीडियो को ध्यान से सुने, आपको चीज़ें अपने आप क्लियर हो जाएंगी। मैं हमेशा बताती हूँ, दस साल से ऊपर के बच्चे हैं या दस साल का भी बच्चा है और उससे ऊपर का बच्चा है तो आप एक दो बूंद इसका प्रयोग कर सकते हैं। दस साल से छोटी उम्र के बच्चे हैं, आप उनको एक बूंद दे सकते हैं। तो प्लीज़ आप चीज़ों में कंफ्यूज ना हो। जो कैलीफॉस की चार गोली मैंने बताई है, दस साल से छोटे बच्चे हैं तो आप उनको तीन गोली, दो गोली दे सकते हैं। अगर बहुत छोटा बच्चा है तो उससे ऊपर के लोग इसकी चार चार गोली का सेवन शुरू करें। सिमिलरली जिंको बिलोबा अगर मैंने क्यू फॉर्म में जो दस बूंद बोली है तो बड़े ले रहे हैं तो दस बूंद लें, छोटे ले रहे हैं, बहुत छोटे बच्चे हैं तो उनको पाँच बूंद दें, या दस के आसपास के ही हैं तो छः से सात ड्रॉप या आठ ड्रॉप अकॉर्डिंगली दे सकते हैं। होम्योपैथिक में एक दो बूंद अगर आप इधर उधर दे देते हैं तो उससे बहुत ज़्यादा कोई डिफरेंस या प्रॉब्लम बच्चों में नहीं आने पाएगी या बड़ों में नहीं आने पाएगी। तो इस चीज़ के लिए आप कुछ भय ना करें या कंफ्यूज ना हो कि अगर आपने दो बूंद अगर एक्स्ट्रा दे दी है, बच्चे को दे दी है, तो उससे उनके अंदर कोई साइड इफेक्ट डेवलप होगा, ऐसा कुछ नहीं है। They are the most safest medicine जिसको आप प्रयोग करके किसी भी चीज़ का हार्म आपके शरीर पर नहीं पहुंचने पाएगा। ये एक होम्योपैथी की सबसे अच्छी चीज़ होती है। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें। बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, बहुत ज़्यादा लोग अभी इस चीज़ से सफ़र हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ, ताकि उनको भी इस तरह के इन्फॉर्मेशन मिलते रहें। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह के जो इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हैं, जो करंट सिचुएशन है, उनको लेकर मैं वीडियोज़ रेगुलरली अपलोड करा रही हूँ, तो ताकि आपको भी इन सब चीज़ों की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तब तक के लिए दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक ज़रूर करें। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.